हेलो दोस्तों, EDU ETOPPER यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। अभी हम लोग देखेंगे कि एक सोशल मीडिया पर नोटिस वायरल हो रहा है, जिसमें N T P C C B T one के रिजल्ट का जिक्र दिया गया है कि 10 सितंबर को 10 सितंबर को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा 8 बजे। तो हम लोग जानेंगे कि ये नोटिस जो है रियल है या फेक है। तो हमने कई आरआरबी भोपाल, आरआरबी चंडीगढ़, आरआरबी इलाहाबाद और कई वेबसाइट पर चेक किया कि ऐसा नोटिस हमको कहीं नहीं मिला। आइए हम लोग दिखाते हैं। देखिए, ये आरआरबी भोपाल का जो है वेबसाइट है, इसमें जो लास्ट नोटिफिकेशन है वो 31 अगस्त तक का ही है और इसमें नहीं तीन सितंबर का कोई जिक्र किया गया है। और एक और जोन के वेबसाइट से मैंने चेक किया, आरआरबी चंडीगढ़ का ये वेबसाइट वेबसाइट है, इसमें भी इकतीस आठ तक का ही नोटिफिकेशन है, तीन सितंबर का कोई नोटिफिकेशन नहीं है। और मैंने इलाहाबाद का भी चेक किया तो यहाँ पर भी मैं मुझको इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक का ही नोटिफिकेशन मिला। तो मुझको लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो नोटिस वायरल हो रहा है ये बिल्कुल तरह से फेक है, फेक। और इसमें नहीं कोई किसी तरीका का, जिसे यहाँ पर जिसे दिया गया है कि संतावन पॉइंट दो सात लाख है, करीब lakh student appeared in C B T one, हमको इस तरीका का डाटा कहीं नहीं मिला कि संतावन पॉइंट दो सात लाख लोगों ने सी बी टी वन अपियर किए हुए हैं। और जो भी नोटिस आएगी वो रेलवे के वेबसाइट पर ही आपको सूचना मिल जाएगी। आप लोग इधर उधर के अफवाहों पर अफवाहों पर ध्यान न दें और नहीं इधर उधर अफवाहों में रहें। तो इस तरह से नोटिस आने से पहले आप लोग आरआरबी के वेबसाइट पर जाकर ज़रूर चेक कर लें कि ये नोटिस रियल है या फेक है। आप लोग वहीं से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये दोस्तों, अभी तक हमने प्राप्त किए जितने भी सूत्रों के आधार पर मैंने पता किया तो ये नोटिस हमको बिल्कुल तरीका से हमको फेक निकला। तो आप लोग ध्यान मत दीजिए। सी बी टी वन का जो भी अभी तो रिस्पॉन्स आंसर की भी आना बाकी है, रिवाइज आंसर की भी अभी तक नहीं आया है। रिवाइज आंसर की आने के बाद ही आपको सी बी टी वन का रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, आरआरबी के वेबसाइट पर आप लोग चेक करते रहें। धन्यवाद।